माँ यहाँ छोड़ के गई है ना, कह के गई है कि ये हम raebareli के हवाले कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। वो raebareli के हवाले हैं या वायनाड के हवाले हैं, ये तो समय बताएगा।
चुनाव जो हुआ है जनता प्लस सरकारी मशीनरी के बीच में हुआ, उसके बावजूद मैं, मुझे नहीं लगता है कि कहीं दिनेश सिंह दिखाई पड़े।
रहा है, अगर कोई काम सांसद जी से पड़े तो आदमी कहाँ ढूँढने जाएगा सांसद को? दिल्ली। दिनेश प्रताप सिंह हमारे लोकल के हैं।
गांधी परिवार की बिल्कुल वो एक छू मंतर कर देती कि भैया ये परिवार हैं, हैं तो उनका परिवार बन जाते हैं। इसलिए raebareli में लगातार केवल दो इलेक्शन
मार्केट में अगर कोई आता है, चाहे कस्टमर हो, व्यापारी हो, दुकानदार हो, किसी के लिए ब-, बाथरूम की समस्या हमारे कैपरगंज में तो बिल्कुल नहीं है, और उसकी समस्या उठाते हैं तो किसी कोई कहता जगह दो।
इस बार करीब डेढ़ लाख से एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में दिनेश सिंह यहाँ से जीत रहे हैं चुनाव।
और भी कोई सदस्य?
यहाँ के भ्रष्ट अधिकारियों को नहीं दिखाई पड़ता है कि हमने नक्शा पास किया, पार्किंग नहीं है, बिल्डिंग कैसे बन जाती है, और बाद में, अ, व्यापारियों को परेशान किया जाता है। हर सम-
नमस्कार, आप देख रहे हैं raebareli samachar। अभी हम खड़े हैं कैपरगंज स्थित बाजार के हैनीमैन मार्केट में। पांचवें चरण का यहाँ मतदान हो चुका है और पब्लिक ओपिनियन लेने के लिए हम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। बसपा प्रत्याशी, भाजपा प्रत्याशी, कांग्रेस प्रत्याशी, इन तीनों में सभी जगह ये चहल, अ, अ, बात बतकही चल रही है, चाहे वो पान की दुकान हो, चाय की दुकान हो या किसी और कोई अन्य दुकान चल रही हो, सभी लोग एक दूसरे में चर्चा चल रहे हैं कि ये लीड कितने की रहेगी, ये जीत हजारों से रहेगी, लाखों से रहेगी या कई लाखों से रहेगी। हमारे बीच कुछ मेहमान, ये, अ, हैनीमैन मार्केट के मेहमान हैं, अ, व्यापारी हैं। अ, क्या परिचय था आपका? और, अ,
मैं राजेश सोनी, स्वर्णकार कल्याण समिति अध्यक्ष। मेरा मानना ये है कि दिनेश सिंह जो है भाजपा नेता हैं, वो डेढ़ लाख वोटों से जीत रहे हैं यहाँ से।
इस बार काफ़ी थोड़ा सा विरोध भी देखने को मिला, इसका क्या कारण था?
विरोध कुछ नहीं है, बस वो जीत रहे हैं, कांग्रेस हार रही। जो राहुल गांधी को जो उनकी माँ यहाँ छोड़ के गई है ना, कह के गई है कि ये हम raebareli के हवाले कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। वो raebareli के हवाले हैं या वायनाड के हवाले हैं, ये तो समय बताएगा। बाकी जो है वो डेढ़ लाख वोटों से हमारे प्रत्याशी जीत रहे हैं।
चलिए, ये, अ, राजेश जी थे, हमारे बीच और भी मेहमान हैं। क्या परिचय था अभी आपका?
अमोल सावंत, स्वर्णकार कल्याण समिति महामंत्री।
अ, क्या आंकड़ा है आपका, आपके हिसाब से कि कौन सा प्रत्याशी यहाँ पे जीते?
माननीय दिनेश प्रताप सिंह जी डेढ़ से दो लाख वोटों से विजयी हो रहे हैं और हमारे raebareli जनपद की रोडें, ये सब विकास का बहुत मूल्य दिक्कतें थी जो माननीय दिनेश प्रताप सिंह के जीतने के बाद ये दूर होंगी।
दूर होंगी।
और
चलिए ये अभी कुछ रोडें बनी भी हैं, क्या कारण है इसका कि जो है जैसे मान लीजिए कि कई लोग कह रहे हैं कि ये काम चुनाव के पहले हो जा हो जाता तो दिनेश जी मान प्रत्याशी के पक्ष में और भी अच्छे वोट पड़ते हैं।
ये आज से आज से पहले माननीय सोनिया गांधी जी जो थी, इन्होंने कोई काम नहीं कराया है। और जो हमारे नए सांसद, भावी सांसद हैं, माननीय दिनेश प्रताप सिंह जी, इनसे पूरी आशा है, पूरे सभी जनपद वासियों को आशा है, पूरा बहुमत से पूरा अच्छी तरीके से काम होगा।
चलिए हमारे बीच और भी मेहमान हैं, ये समाज सेवी भी हैं और ट्रांसपोर्ट यूनियन के अध्यक्ष भी हैं। दादा परिचय क्या था?
अरे परिचय राममोहन श्रीवास्तव रामू दादा, जनपद मोटर ट्रांसपोर्ट अध्यक्ष हो।
इस बार यहाँ पे चुनावी आंकड़ा क्या रहेगा, कौन कितने की लीड दे रहा है?
क्या लीड देना, चुनाव तो एक तरफा हुआ है। चुनाव तो जनता प्लस सरकारी मशीनरी के बीच में हुआ है, पार्टियां कहाँ लड़ी? चुनाव जो हुआ है जनता प्लस सरकारी मशीनरी के बीच में हुआ, उसके बावजूद मैं मुझे नहीं लगता है कि कहीं दिनेश सिंह दिखाई पड़े।
एक लीड क्या रहेगी आपके हिसाब से, या जो जन जो जो जनता के बीच?
मैं देखिए, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं, लेकिन वर्तमान समय में 400 पार का नारा देने वालों की आवाजें बंद हो गई हैं, आवाज सांस नहीं निकल रही है। और इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में भाजपा को अगर 25 सीटें मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है।
चलिए ये ट्रांसपोर्ट यूनियन के अध्यक्ष थे, हमारे बीच और भी लोग हैं मेहमान। क्या परिचय था आपका?
श्रवण कुमार वर्मा, स्वर्णकार कल्याण समिति कोषाध्यक्ष।
आपका क्या आंकड़ा कह रहा है इस बार यहाँ पे भाजपा प्रत्याशी कांग्रेस प्रत्याशी में कौन लीड दे रहा है? ये लीड
दिनेश प्रताप सिंह यहाँ से विजयी हो रहे हैं डेढ़ से दो लाख वोटों से।
अच्छा, काफी लोग यहाँ शिकायत कर रहे हैं कि रोडें बड़ी बदहाल हैं और ये सब हैं।
अब पाँच साल में एक बार सोनिया गांधी यहाँ पे आएंगी तभी तो देखेंगी। वो उनका पता नहीं रहता है कि यहाँ क्या है क्या नहीं है। रोड खस्ता हाल है, कोई काम नहीं हो रहा है। अगर कोई काम सांसद जी से पड़े तो आदमी कहाँ ढूंढने जाएगा सांसद को? दिल्ली। दिनेश प्रताप सिंह हमारे लोकल के हैं तो उनसे हमारी उम्मीदें बंधी हैं। कोई भी समस्या हमारे पास होगी तो मैं उनके यहाँ जाके अपनी बात तो रख सकता हूँ।
चलिए हमारे बीच ये देखिए इन्होंने अपनी बात रखी है, और भी मेहमान हमारे बीच है। परिचय भाई साहब क्या था, क्या लग रहा है आंकड़ा इस बार भाजपा और कांग्रेस प्रत्याशी या बसपा प्रत्याशी में तीनों में सबसे ज़्यादा लीड क्या रहेगी, लाखों से रहेगी कि हजारों में सिमट जाएगी?
घनश्याम मिश्रा। नहीं, हजारों में रहेगी, कोई भी जीत सकता है, दोनों की लड़ाई है।
आपका मन में आपके जो
देखिए हमारा मन हम तो प्रत्याशी मतलब बीजेपी को वो किए हैं लेकिन यहाँ लड़ाई राहुल की ही जो सुनाई पड़ा चर्चा में हकीकत ये है कि राहुल को ही आना है यहाँ से।
जी जी। अच्छा।
केंद्र में सेंट्रल में गारंटी है कि मोदी सौ परसेंट आना उसको कोई रोक नहीं पाएगा। यहाँ चूँकि raebareli की जनता गांधी परिवार की बिल्कुल वो एक छू मंतर कर देती कि भैया ये परिवार हैं हैं तो उनका परिवार बन जाते हैं। इसलिए raebareli में लगातार केवल दो इलेक्शन छोड़ दीजिए तो जब से देश आज़ाद हुआ है कांग्रेस की सीट रही है, ठीक है, और फिर वही आएंगे। हकीकत ये है, हम भले वोट वहाँ दें यहाँ दें उससे कोई मतलब नहीं है।
लोगों से और आपके मन में एक जो कल्पना चल रही होती है कि आंकड़ा क्या रहेगा इस बार जीत का, हजारों में या लाखों में क्या रहेगा?
नहीं नहीं, वो पचास हज़ार से एक लाख लगभग लाख खान तक निकालेंगे।
हजार।
वो मेरा अपना ओपिनियन है कि यही जाएगा उनका। बाकी ये है कि जहाँ तक सेंट्रल की बात है तो मोदी जी ही आएंगे।
अच्छा, इस बार जैसे सांसद कोई भी जीते, मान लीजिए चाहे वो भाजपा का हो या कांग्रेस का हो, सबसे ज़्यादा शहर में समस्याएं क्या लग रही हैं आपको कि उस पर फोकस होना चाहिए?
एक तो रोडें बहुत ख़राब हैं सिटी की, बहुत ख़राब रोडें हैं, मतलब चलने लायक नहीं है। जो शहर की समस्या सबसे मेन समस्या तो यही, बाकी आदमी कमाना खाना सब कमा खा लेगा, लेकिन रोड की बहुत बड़ी समस्या है।
रोड रोड तो बनना अब यहाँ पे चालू हो गई है, आपने शायद जानकारी हुई हो कि जो है जेल रोड से डिग्री कॉलेज चौराहे जेल रोड बन रही है और उधर डिग्री कॉलेज चौराहे से एस तक बन गई है, बाकी और भी, भी काम चल रहा है। इस पर क्या कहेंगे आप?
रोड है, सफाई है, नालियाँ नहीं बनी है नगर पालिका में, शौचालय नहीं, मतलब बहुत सारी समस्याएं हैं।
शौचालय नहीं है, किसी भी मार्केट के अगल बगल नहीं है।
मतलब आप जाइए तो नालियाँ नहीं हैं, सब पूरी जाम है। शहरों की एक समस्या है, रोड की समस्या है, नालियों की समस्या है, दो तीन समस्या हैं।
सबसे बड़ी समस्या मार्केट में ये है, किसी भी मार्केट में शौचालय नहीं है। सांसद अगर यहाँ का है तो आज तक देखने भी नहीं आया, ना पार्किंग है ना शौचालय है।
पार्किंग नहीं है,
अब मार्केट में अगर कोई आता है, चाहे कस्टमर हो, व्यापारी हो, दुकानदार हो, किसी के लिए बाथरूम की समस्या हमारे कैपरगंज में तो बिल्कुल नहीं है।
आदमी गाड़ी खोल
और उसकी समस्या उठाते हैं तो किसी कोई कहता जगह दो, जगह के लिए हम क्या करें, हमारे पास दुकान की जगह नहीं है, हम बाथरूम की जगह दें? हमारे पास वो समस्या है। हमारी सबसे बड़ी समस्या है कि पाँच साल में हम सबके पास गए, हमारे पास यहाँ किसी ने जो है बाथ, बाथरूम के हल नहीं किया, बाथरूम की समस्या का हल नहीं किया। ये शौचालय तो छोड़ दिए, बाथरूम करने के लिए जगह नहीं।
नहीं, ये ठीक है, ये घनी घनी मार्केट है, यहाँ पर जो है टॉयलेट बनना दिक्कत वाली बात है। अभी किसी की भी आगे वो बना, नगर पालिका जो भी शासन प्रशासन बनवाएगा तो सभी को आपत्ति होगी, ये बात आपको स्वीकार नहीं होगी। और यहाँ पे एक समस्या हमने भी देखी, यहाँ पे जो सड़कों पे वाहन खड़ा कर देते हैं उसके उसके लिए
उसके लिए तो समस्या है, क्यों ना खड़े, कहाँ
मजबूरी है,
समस्या है।
ले जाए आदमी
कहाँ जाए, कहाँ
लेकिन एक इसके लिए मैं थोड़ा आप लोग ये सभी आपका व्यापारी नहीं, आपके व्यापारी यहाँ पे सुबह से गाड़ी ला के खड़ी कर देते हैं, ये मैं कहूँ नहीं, व्यापारी गाड़ी दो बार नहीं
हमारा व्यापारी कहाँ जाए, कहाँ चला जाए व्यापारी? गाड़ी लेके ना आए, पैदल आए,
पार्किंग की व्यवस्था ही नहीं है।
नहीं दो पहिए से आए नहीं नहीं, इस बात की बा, बात की चर्चा हम नहीं करने आए हैं।
पार्किंग की व्यवस्था किसकी है?
बहरहाल इस पर आइए, हमारे और भी लोग यहाँ मौजूद हैं चुनावी आंकड़ों के लिए। परिचय क्या था आपका,
मेरा नाम अंशु चौरसिया।
क्या आंकड़ा कह रहा है आपका इस बार?
इस बार करीब डेढ़ लाख से एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में दिनेश सिंह यहाँ से जीत रहे हैं चुनाव।
अच्छा, और भी कोई सदस्य हमारे बीच है? ये देखिए हमारे बीच है दादा आप कुछ बोलना चाहेंगे जो अभी इन्होंने समस्याएं बताई जो है यहाँ पे सड़कें या?
बिल्कुल देखिए, ये शहर समस्याओं से घिरा हुआ है। इतने दिनों से प्रदेश की सरकार एक चौदह साल हो गए बाईपास नहीं बन पाया। आप देख रहे हैं, कोई पार्किंग नहीं है। आपको पता है, मैंने उस समय सोनिया गांधी भी थी, उसके बावजूद लगभग 35 ज्ञापन दे दिए। यहाँ से लेके केंद्र तक, आज तक इस जनपद में ट्रांसपोर्ट नगर नहीं बन पाया। पार्किंग, जितनी बिल्डिंगें हैं, बिल्डिंगें सील कर दी, कैसे बिल्डिंगें बन जाती है? उस समय यहाँ के भ्रष्ट अधिकारियों को नहीं दिखाई पड़ता है कि हमने नक्शा पास किया, पार्किंग नहीं है, बिल्डिंग कैसे बन जाती है? और बाद में व्यापारियों को परेशान किया जाता है। हर समस्या से जूझ रहा है ये शहर। आज भी शहर आपको देखना है, जाइए किले बाजार जाइए, अठारह सौ सत्तावन का raebareli आज भी आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ नहीं, कौन है यहाँ, क्या है प्रशासन? मैं रोज चिल्लाता हूँ, रोज बड़बड़ाता हूँ। अभी आप दे, आप खुद थे, पुल का धरना ना देता तो शायद ये पुल ना खुलता। आ, इसका जिम्मेदार जिसको हम जागरूक मतदाता कहते हैं, हम तो लड़े, एक शौचालय खड़ा करा लिया सिविल लाइन में अपने सारे ऑटोमोबाइल के लिए, लेकिन उसके लिए कई साल भाई चिल्लाए। लेकिन बाबा सत्यता यह है पत्रकार महोदय, आप जैसे पत्रकार जो गली खोमचों में आकर के समस्याओं की, जनता की बातों को समाज में उठाते हैं, अगर यही पत्रकारिता जिस दिन पूरी तरीके से चालू हो जाएगी तो यहाँ का निष्क्रिय प्रशासन को भी सुनना पड़ेगा।
चलिए ये देखिए हमारे पास कुछ युवा हैं, अपने बात यहाँ पे देख कार्यक्रम देख रहे हैं। क्या कहना है भाई साहब, इस बार बसपा प्रत्याशी, भाजपा प्रत्याशी या कांग्रेस प्रत्याशी, इन तीनों में लीड क्या रहेगी?
इस बार जो है भाजपा का ही लगता है कि भाजपा आगे आएगी।
आगे आगे यहाँ पे
जी, क्योंकि सारे प्रदेश में जैसे काम हो रहा है पूरे यूपी में भाजपा के गाइडलाइन में, उसी तरह आशा कर रहे हैं raebareli वासी भी कि यहाँ पे जो है इस ज़िले से भी भाजपा निकले आगे।
जैसे यहाँ प्रत्याशी जो भी बना सांसद, शहर की समस्याएं क्या लग रही हैं आपको?
जी। शहर की समस्या वैसे ही है, कोई शहर के अंदर तो कोई समस्या का समाधान नहीं हुआ है। सबसे ज़्यादा तो सड़क, पानी और ये क्या बोलते हैं ट्रांसपो स्टैंड की समस्या है। ये सब दूर नहीं हुई। शहर के अंदर बहुत ज़्यादा सड़कों पे वाहन खड़े रहते हैं, जिसका जिससे सड़क और सकरी हो जा रही है।
चलिए ये सभी मेहमान थे हमारे बीच, इन्होंने अपनी अपनी बात रखी सड़कों की समस्याओं की और बीच मार्केट में जो टॉयलेट है, इन सब चीज़ों की अपनी एक मांग रखी। सभी ने ये कहा जो भी सांसद हमारा यहाँ जीते इन सब समस्याओं का समाधान कराए। नमस्कार, आप देख रहे हैं raebareli samachar।